हेलो बच्चों।
हेलो एवरीवन, बेटा स्टार्ट कर रहे हैं आज फ्रेश लेक्चर बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में। ये फिफ्थ लेक्चर है और इसमें टॉपिक हम कंप्लीट करने वाले हैं वायरस। हमने ऑलरेडी अपने फोर लेक्चर्स में, अ, जो टॉपिक कंप्लीट किए हैं उसमें फर्स्ट टू लेक्चर्स हमारे पास मोनरा पे था, जहाँ पे हमने मोनरा की कंप्लीट डिटेल पढ़ी है। उसके बाद हमने थर्ड लेक्चर में प्रोटिस्टा को डील किया, एनसीईआरटी से पढ़ा हमने उसको, और फिर फंजाई जो है उसको हमने अपने फोर्थ लेक्चर में कंप्लीट किया। प्रॉपर चीज़ों को एनसीईआरटी से जाना कि किस तरीके से चीज़ों की अंडरस्टैंडिंग बन सकती है। अब ये जो फिफ्थ लेक्चर है ये वायरस पर है और इसमें हम लोग काफ़ी सारे छोटे-छोटे टॉपिक जैसे कि प्रायोन्स, माइकोरिजा, ठीक है, लाइकन, इनके बारे में भी जानेंगे, क्योंकि ये भी बेटा एक, एक, एक मतलब रिसेंटली ऐड हुआ है जैसे प्रायोन्स, तो इनके बारे में भी जानेंगे क्योंकि क्वेश्चंस आते रहते हैं और हमें कोई टॉपिक स्किप नहीं करना। अब एक इन्फॉर्मेशन और मैं आपको बता देता हूँ, जब आप इसके लेक्चर्स देखेंगे तो इसमें आपको एक टॉपिक नहीं मिलेगा, वो है आपका किंगडम ऑफ क्लासिफिकेशन, जिसमें हमने two kingdom, three kingdom, five kingdom classification, अ, को पढ़ना होता है। और चैप्टर थर्ड प्लांट किंगडम में भी आपको सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन का टॉपिक, जिसमें आप क्या पढ़ते हो, अ, आर्टिफिशियल सिस्टम, नेचुरल सिस्टम, ये टॉपिक मिसिंग रहते हैं। तो ये आपको कहाँ मिलेंगे, ये आप लिविंग वर्ल्ड के साथ पढ़ेंगे, क्योंकि मैं नॉर्मली क्या करता हूँ, इनको लिविंग वर्ल्ड के साथ पढ़ाता हूँ क्योंकि ये उससे रिलेट हो जाते हैं। ठीक है, तो आप इसको लिविंग वर्ल्ड के लेक्चर में देख पाएंगे और वहीं से इसको सर्च करें, इजीली मिल जाएगा। तो आप बाकी लेक्चर्स भी इसके देख सकते हैं। हम स्टार्ट कर रहे हैं बेटा वायरस को एक बेसिक इंट्रोडक्शन के साथ, ठीक है, कि वायरस है क्या। तो देखते हैं जरा कुछ डिटेल इसकी। अ, वायरस बेटा, जब हम लोग बात करते हैं वायरस की, तो कैसे स्टार्ट होती है स्टोरी एग्जैक्टली कि वायरस को फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में, अ, जगह नहीं मिली। मतलब बेसिकली क्या था, हमारे सेकंड चैप्टर में जो बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन है उसमें बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जैसे कि लाइकन, वायरस, माइकोरिजा, इनको मतलब प्रॉपरली प्लेस मिला नहीं फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में, है ना, वायरस को जगह नहीं मिली फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में। तो जब मैंने उसका रीजन खोजा, मतलब जब मैंने उसका रीजन जाना कि वायरस को नहीं मिला प्लेस, नॉट गेट प्लेस, किसमें, place in five kingdom classification, five kingdom classification, तो मैंने ये जाना इसमें कि भाई ऐसा क्यों हुआ। तो बेसिक रीजन जो निकल के आया, जो बेसिक रीजन निकल के आया इस बात का, वो ये था बेटा कि वायरस एक्चुअल में सेल नहीं है। अगर आप ध्यान से देखेंगे वायरस सेल है नहीं, प्रॉपरली सेल नहीं है। तो it is not a cell, It is not a cell, कोई लिविंग सेल नहीं है, नॉट अ सेल, ठीक है, प्रॉपरली सेल नहीं है। तो लाइकन को क्यों नहीं दिया? क्योंकि लाइकन में दो अलग-अलग टाइप के ऑर्गेनिज्म जुड़े हुए हैं, तो उसको किस में रखें, ये भी एक कंफ्यूजन थी। तो वायरस को तो इसलिए नहीं दिया क्योंकि वो सेल नहीं है, एनसीईआरटी लिखती भी है इट इज नॉन सेलुलर, है ना, वो क्या है, नॉन सेलुलर है, सेल नहीं है, ये चीज समझ आ रही है, इसलिए उसको फाइव किंगडम में जगह नहीं दी। नॉर्मली अगर मैं एक बेसिक इंट्रोडक्शन बताऊं आपको वायरस का कि वायरस होता कैसे है, कि जैसे मान लो आपके पास ये कोई बैक्टीरिया का सेल ले लो या कोई बैक्टीरिया का सेल ले लो, है ना, ठीक, इस पर आपने ये वायरस को, अ, ऐसे लगा दिया, दिस इज वायरस, ठीक है। उसके बाद आपने क्या लगा दिया, ये डीएनए लगा दिया ऐसा, इसका जेनेटिक मटेरियल में डीएनए लिख रहा हूं, दिस इज जेनेटिक मटेरियल। तो वायरस कैसे काम करता है इसके कुछ बेसिक फीचर सीखेंगे, पर पहले जरा एक, एक इंट्रोडक्शन समझें जरा इसका। देखो होता क्या है, वायरस एक ऐसी चीज है जो आजकल बहुत न्यूज़ में भी है और आपको काफ़ी परेशान भी कर रहा है और मुझे भी कर रहा होगा शायद। तो आप ये देखिए, इसका जो जेनेटिक मटेरियल है, जेनेटिक मटेरियल जिसे हम कह सकते हैं भाई डीएनए हो सकता है, आरएनए हो सकता है, वो कैसे काम करता है, वो सेल के अंदर आ जाता है, वो ऐसे अपने किसी जिसको अटैक करना है उसके अंदर आ जाता है, फिर वो क्या करता है, इसके डीएनए को तोड़ देता है, ठीक है, और इस पूरे सेल को अपने कंट्रोल में ले लेता है। तो एनसीईआरटी ये बोलती है कि वायरस कैसे काम करता है, it take over the machinery. Machinery मतलब ये जो पूरे सेल का सिस्टम है, ये वाला, इस पूरे सेल के सिस्टम को अपने कंट्रोल में ले लेगा, ठीक है, अपने कंट्रोल में ले लेगा, क्योंकि उसके पास मशीनरी नहीं है, उसके पास सिर्फ इंफॉर्मेशन है। तो वो क्या करेगा, एंटर करेगा और उस पूरे सिस्टम को अपने कंट्रोल में ले लेता है, ऐसे काम करता है। तो यहां पर क्या-क्या फीचर बनते हैं। पहला, वायरस सेल के अंदर का पैरासाइट है, तो ऐसा पैरासाइट जो सेल के अंदर जाके काम करे, it is known as intracellular parasite. तो अगर मैं आपसे कहूं कि, अ, कुछ बेसिक फीचर्स बताओ, तो आप कहेंगे कि ठीक है, बेसिक फीचर जो हम लोग बात कर सकते हैं, सबसे पहला वायरस के लिए मैं लिख सकता हूं इट इज इंट्रासेलुलर पैरासाइट। ये कैसा है, इंट्रासेलुलर पैरासाइट है, सेल के अंदर का पैरासाइट। दूसरा फीचर अगर आप ध्यान से देखो, ये बिना सेल के जो बाहर है, क्लियर, बाहर है, इसे हम क्या बोलते हैं, एक्चुअल में वायरियन वर्ड यूज करते थे, बाहर ये नॉन लिविंग है, तो हम ये मानते हैं कि ये सेल के बाहर नॉन लिविंग है, ठीक है। दूसरा, ये पूरी तरीके से सेल पे डिपेंड है, तो हम ये कह सकते हैं कि virus is obligate parasite. Obligate parasite, virus जो है एक ऑब्लिगेट पैरासाइट है। ऑब्लिगेट पैरासाइट मतलब होस्ट पर डिपेंड है, है ना। तो हमने बोला वायरस एक इंट्रासेलुलर पैरासाइट है, वायरस एक ऑब्लिगेट पैरासाइट है। ऑब्लिगेट का मतलब होता है पूरी तरीके से होस्ट पर डिपेंड है, खाने के लिए, बेसिकली एटीपी के लिए, ठीक है। तो इस चीज को हम लिख सकते हैं वायरस depend on host cell. Host cell किसके लिए? उसके वो एंजाइम यूज करता है, होस्ट के जाकर एंजाइम यूज करता है, उसकी एटीपी खाता है, समझ रहे हो, फिर उसे ही मार देता है। सही है, क्लियर? तो ये कुछ आप फीचर समझ पा रहे हो, इसके अंदर जाएगा, ठीक है। अब देखो मेरी बात सुनो, अब ये मान लो होस्ट का सेल है, इसमें डीएनए है, ये डीएनए है। जब इसको प्रोटीन बनानी होती है होस्ट को तो ये आरएनए बनाता है, फिर प्रोटीन बनाता है। तो ये सारे लिविंग सेल के लिए ट्रू है कि जब भी कोई लिविंग सेल, जब भी कोई लिविंग सेल प्रोटीन बनाएगा तो कैसे बनाएगा? उसके अंदर हमारे पास डीएनए होता है, वो आरएनए बनाता है, फिर प्रोटीन बनाता है। लेकिन वायरस के साथ क्या है? वायरस जो है, वायरस के पास या तो डीएनए होगा या आरएनए होगा, और वो भी एज अ जेनेटिक मटेरियल। देखो हमारे पास ये जो डीएनए है, ये DNA as a genetic material है। इससे ये जो आरएनए बना, ध्यान से सुनेंगे, इस डीएनए से जो आरएनए बना वो जेनेटिक मटेरियल नहीं, इंफॉर्मेशन आगे पास हो रही है। लेकिन वायरस के अंदर या तो डीएनए होगा या इसके अलावा आरएनए हो सकता है एज अ जेनेटिक मटेरियल। इसीलिए अगर मैं एक और फीचर यहां लिखूं, एक और फीचर मैं लिखूं तो मैं लिखूंगा कि in all living cell, in all living cell हम लिख रहे हैं बोथ डीएनए और आरएनए प्रेजेंट, ठीक है। In all living cell both DNA और आरएनए प्रेजेंट है, बट कभी भी ऐसा नहीं होगा कोई एक प्रेजेंट है। देख लो ध्यान से, इन ऑल लिविंग सेल हमारे पास डीएनए और आरएनए दोनों प्रेजेंट होता है, but in virus, in virus क्योंकि वो जेनेटिक मटेरियल है ना, इन वायरस हमारे पास आइदर, आइदर मतलब कोई एक, आइदर डीएनए और आरएनए प्रेजेंट है, कोई एक प्रेजेंट होगा, दोनों प्रेजेंट नहीं हो सकते। समझ लो इस बात को। तो in all living cell both DNA और RNA present, but in virus हमारे पास आइदर, आइदर डीएनए और आरएनए प्रेजेंट हो सकता है। ये चीज समझ आ गई बेटा, ये चीज क्लियर होनी चाहिए आपको, है ना। तो इंट्रासेलुलर पैरासाइट है, ऑब्लिगेट पैरासाइट है, वायरस डिपेंड करता होस्ट सेल पे, ये सारी चीजें हो गई, ठीक है, क्लियर। उसमें या तो डीएनए होगा या आरएनए होगा, और वो भी एज अ क्या, जेनेटिक मटेरियल, है ना, वो भी एज अ जेनेटिक मटेरियल होगा। तो हम कुछ फीचर समझ रहे हैं वायरस के जो हमें अंडरस्टैंडिंग बनाएंगे। और अगला फीचर अगर मैं आपसे कहूं कि क्या वायरस जो है सेल है, आप कहेंगे नहीं, अभी पढ़ा हमने। तो हम ये मानते हैं कि virus is not a proper cell, Not a proper cell, कोई सेल नहीं है जिसके लिए हम नॉन सेलुलर कहते हैं, और ये एक तरीके से सेल थ्योरी की एक्सेप्शन है। Clear? It is exception of cell theory, it is exception of cell theory. यहां तक समझ आ रहा है बेटा? एक्सेप्शन है किसकी? सेल थ्योरी की। क्लियर? ऑब्लिगेट पैरासाइट मतलब पूरी तरीके से होस्ट पर डिपेंड है, है ना। एक्सेप्शन है सेल थ्योरी की। आप देख सकते हो ये अटैक करता है इसको। अब सुने ध्यान से, अगर मैं आपसे पूछूं क्या वायरस एटीपी बना सकता है, हम कहेंगे नहीं, उसमें कोई एटीपी बनने का मैकेनिज्म नहीं होता। वो बाहर as a inert structure, what is inert? Behaving like non living, मतलब उसको फर्क ही नहीं पड़ रहा है एनवायरमेंट से, बाहर एज अ इनर्ट स्ट्रक्चर पड़ा हुआ है, ठीक है, क्लियर। और उसका शेप, उसमें बाहर प्रोटीन है तो हम कहते हैं क्रिस्टल है, है ना। तो हम ये कहते हैं कि वायरस का जो स्ट्रक्चर है वो इनर्ट क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर है, ठीक है, क्लियर। और वो बाहर नॉन लिविंग पड़ा, उसके पास क्या एंजाइम है? मैं कहूंगा एंजाइम तो है, पर वो एंजाइम एटीपी बनाने वाले नहीं है, वो अटैक करने वाले हैं कि भाई कैसे आप अटैक कर सकते हो। तो अगर मैं आपसे पूछूं क्या वायरस में एंजाइम है, तो आप कहेंगे yes, virus have some enzymes, पर वो किस लिए है? To attack host cell. किसको अटैक करने के लिए? होस्ट सेल को। होस्ट सेल को अटैक करने के लिए वायरस में हमारे पास क्या है? एंजाइम प्रेजेंट है। यहां तक समझ आ रही है? तो virus have some enzyme to attack host cell. Host cell को अटैक करने के लिए वायरस में हमारे पास क्या है? कुछ एंजाइम प्रेजेंट है। कुछ क्या प्रेजेंट है? एंजाइम प्रेजेंट है होस्ट सेल को अटैक करने के लिए। यहां तक समझ आ रही है सबको? क्लियर? तो वायरस में हमारे पास एंजाइम जरूर है, पर एटीपी बनाने वाले एंजाइम नहीं है, ठीक है। अब हम क्या जानना चाह रहे हैं बेटा, एक बेसिक इंट्रोडक्शन हमने वायरस का सीख लिया। अब हम वायरस की डिस्कवरी पर बात करना चाह रहे हैं कि यार वायरस की डिस्कवरी हुई कैसे, क्या डिटेल है, एनसीईआरटी क्या डिटेल बताती है, उसी को हमें पढ़ना है, ठीक है। जरा देखिए हम कैसे समझ रहे हैं चीजों को। हमने कहा कि सबसे पहले एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम इवानोव्स्की ये है। इन्होंने 1892 में, 1892 में क्या किया, ऑब्जर्व किया टोबैको लीफ। ये मान लीजिए टोबैको की लीफ है, इस टोबैको की लीफ पर ये मोज़ेक दिख रहा है। मोज़ेक क्या होता है? एक इस तरीके से पैच दिख रहा है ना, मोज़ेक दिख रहा है, ठीक है। तो टोबैको की लीफ पे से उन्हें जो मोज़ेक पैटर्न दिख रहा था, उन्होंने क्या किया, उस लीफ में से कुछ केमिकल आइसोलेट किया। तो इन्होंने क्या किया कि इन्फेक्टेड, इन्फेक्टेड टोबैको लीफ से इन्फेक्टेड टोबैको लीफ से कुछ केमिकल आइसोलेट किया, है ना, केमिकल आइसोलेट कर लिया, कहा कि ठीक है यहां से हमने कुछ केमिकल निकाले, ये निकाल लिया और इस केमिकल को सोचा भाई इस केमिकल में जरूर से कोई इन्फेक्शियस एजेंट होगा, कोई ऐसा एजेंट जो इन्फेक्शन करेगा। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने सोचा कि हो सकता है वो बैक्टीरिया हो, है ना। देखो इस यहां से जो केमिकल निकाला, उन्होंने ये किया कि इन्फेक्टेड टोबैको लीफ, जिसे एक मोज़ेक डिजीज थी, मोज़ेक का मतलब होता है पैच, उसकी लीफ पर मोज़ेक डिजीज थी, वहां से केमिकल आइसोलेट ऐसे कुछ कुछ मतलब वहां से लिक्विड निकाल लिया ऐसे और उसको पास किया इससे। उन्होंने सोचा यार हो सकता है ये बैक्टीरिया हो, तो उन्होंने इससे पास किया जिसे बैक्टीरियल फिल्टर कह रहे हैं। अब ये बैक्टीरियल फिल्टर क्या करेगा, ये बैक्टीरिया को रोक सकता है, है ना, ये क्या कर सकता है, बैक्टीरिया को रोक सकता है, ठीक है। तो इन्होंने कहा कि यार ये हो सकता है इन्फेक्शन बैक्टीरिया से हो या कुछ और हो, चेक कर लेते हैं। इन्होंने पास किया बैक्टीरियल फिल्टर से उस लिक्विड को, तो नीचे जो लिक्विड आया दिस वन, अगर इसमें बैक्टीरिया सारे रुक गए इस बैक्टीरियल फिल्टर से तो ये नॉन इन्फेक्शियस होता, अगर ये इन्फेक्शन बैक्टीरिया से हो रहा होता। मैं रिपीट कर रहा हूं, इन्होंने इस लीफ से वो इन्फेक्शियस एजेंट लिया, उसको पास किया बैक्टीरियल फिल्टर से, अगर ये लिक्विड अभी भी इन्फेक्शन कर सकता है तो ये फिर बैक्टीरिया से नहीं हो रहा होगा। अगर ये ये लिक्विड इन्फेक्शन नहीं कर सकता तो इसका मतलब, इसका मतलब ये हुआ ये इन्फेक्शन बैक्टीरिया से हो रहा है, क्योंकि फिल्टर ने वो बैक्टीरिया रोक लिए। तो ये जो लिक्विड था ये स्टिल इन्फेक्शियस था, ये इन्फेक्शन कर सकता था, ठीक है। इसके लिए उन्होंने बोला कि भाई ये कुछ हमारे पास पॉइजनस, पॉइजनस फ्लूइड है, पॉइजनस फ्लूइड है, पॉइजनस फ्लूइड के लिए वर्ड यूज करते हैं वायरस। तो वायरस टर्म जो थी वो इन्होंने दी, इन्होंने बोला कि भाई कुछ ना कुछ हमारे पास पॉइजनस फ्लूइड है, ये चीज समझ आ रही है बेटा, ये चीज समझ आ रही है, पॉइजनस फ्लूइड है। तो ये इन्होंने पास करके देखा बैक्टीरियल फिल्टर से। फिर हमारे पास, हमारे पास अगला कंट्रीब्यूशन है, अ, बेजरनिक का। देखो उन्होंने क्या किया, ध्यान से सुनना। एक साइंटिस्ट और हैं जिन्होंने 1898 में, ध्यान से सुनेंगे, 1898 में, एनसीईआरटी का है बेटा डाटा, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इन्होंने क्या किया बेटा, सेम टोबैको प्लांट की इंफेक्टेड लीफ से, from infected leaf of tobacco plant, leaf of tobacco plant, जो केमिकल आइसोलेट किया, एक केमिकल आइसोलेट किया, सेम केमिकल वैसे ही, और देखा it can cause, it can cause fresh infection, ये फ्रेश इन्फेक्शन कर सकता है, ये नया इन्फेक्शन कर सकता है, ऐसा देखा। तो उन्होंने वायरस, क्योंकि मुझे आंख से तो कुछ पता ही नहीं चल रहा था, लिक्विड एक्चुअल में वायरस बहुत छोटा होता है, नैनोमीटर में होता है, तो वो उस लिक्विड में पता ही नहीं चल रहा था है कहाँ, तो उन्होंने उसको नाम दिया कॉन्टेजम वाइवम फ्लूडम, कॉन्टेजम वाइवम फ्लूडम, एक ऐसा लिक्विड जो इन्फेक्शन कर रहा है, है ना, इन्फेक्शन कॉजिंग फ्लूइड, ऐसा वर्ड बोल दिया, एक लैंग्वेज में यूज किया कॉन्टेजम वाइवम फ्लूडम, तो इन्फेक्शन कॉजिंग फ्लूइड बोल दिया, किसको, वायरस को। ये किसने किया, ये किया मेरे पास बेजरनिक ने। यहां तक समझ आ रही है, ये काम किसने किया, बेजरनिक ने किया। ये क्लियर है बेटा, ये बिल्कुल क्लियर रखो। तो बेजरनिक ने क्या किया, बेजरनिक ने क्या किया बेटा, बेजरनिक ने क्या किया, ध्यान से सुने, बेजरनिक ने कॉन्टेजम वाइवम फ्लूडम, ध्यान से सुने बेटा, contagium vivum fluidum, infection causing fluid, है ना, इन्फेक्शन कॉजिंग फ्लूइड हमारे पास बोल दिया उसको, जो टोबैको प्लांट से मिल रहा था। यहां तक समझ आ रही है। अब मेरी बात सुनो, देखो एक, एक टाइमलाइन पे बात करते हैं। हमारे पास एक्चुअल में क्या हुआ है बेटा, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की डिस्कवरी 1950s में हुई है, और वायरस जो है हमारे पास नॉर्मल सेल म्यू मीटर में होता है, दैट इज माइक्रोमीटर 10 की पावर माइनस सिक्स मीटर। वायरस हमारे पास नैनोमीटर में होते हैं 10 के पावर माइनस नाइन मीटर। तो अगर वायरस है कहीं पर तो मुझे नॉर्मल माइक्रोस्कोप से नहीं दिख सकते, यहां तक समझ आ रहा है, नॉर्मल माइक्रोस्कोप से नहीं दिख सकते, मुझे उसके लिए इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप चाहिए जो इस ईयर के आसपास डिस्कवर हुआ, ठीक है, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप। अब कहानी कहाँ है कि मुझे वायरस तो पता है कुछ लिक्विड है, मुझे ये नहीं पता वो दिखते कैसे हैं, क्योंकि उनका साइज इतना छोटा है मुझे पता ही नहीं। तो नेक्स्ट साइंटिस्ट जिन्होंने, जिनका कंट्रीब्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट है, उनका नाम है स्टेनले, और उन्होंने before discovery of electron microscope virus को क्रिस्टलाइज कर लिया ना। What is meaning of crystallization? उन्होंने क्या किया, वायरस के क्रिस्टल्स ला दिए। कैसे? कहीं ना कहीं किसी तरीके से उन्होंने ये बता दिया कि देखो ये वायरस के क्रिस्टल है, ये ऐसा होता होगा, है ना। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने क्रिस्टलाइज कर दिया वायरस को। क्रिस्टलाइज का मतलब एक तरीके से स्ट्रक्चर देखने की तरफ एक और स्टेप। हमने वायरस से हम लोग, मान लीजिए पानी है, उसमें हमने शुगर को डिसॉल्व कर लिया, तो वो तो खाली टेस्ट पता चलेगा, उसका शेप कैसा हमें पता ही नहीं चलेगा। लेकिन शुगर कैसी होती है वो कैसे दिखेगा, उसके क्रिस्टल अगर मुझे मिल जाए तो। ऐसे ही वायरस का मुझे पता है इन्फेक्शन कर रहा है उस लिक्विड का, पर मुझे ये नहीं पता कि वो दिखता कैसे है। तो इन्होंने क्या किया, स्टेनले ने क्रिस्टलाइज किया वायरस को और ये बताया इट इज, इसमें ज्यादा प्रोटीन है, इट इज मेनली प्रोटीन, उसमें ज्यादा पार्ट किसका है, प्रोटीन का है। तो हमें फाइनली एक इंफॉर्मेशन आ गई कि वायरस जो है कहीं ना कहीं प्रोटीन का है और उसके साथ जेनेटिक मटेरियल हो सकता है। ये इंफॉर्मेशन हमारे पास आ गई और फिर उसके बाद जब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप डिस्कवर हुए होंगे then we are able to see the structure of virus, so we are ready to study the structure of virus. तो चलिए स्ट्रक्चर ऑफ वायरस जानते हैं कैसा होता है, ठीक है। तो जब हम वायरस के स्ट्रक्चर को देखते हैं, ध्यान से सुने बेटा, जब हम वायरस के स्ट्रक्चर को देखते हैं तो वो स्ट्रक्चर हमें कैसा दिखता है। नॉर्मली आप ध्यान से सुनिएगा इसे कि हम जो स्ट्रक्चर स्टडी करते हैं नॉर्मली हम क्या कहते हैं कि वायरस जो है, वायरस इनर्ट, इनर्ट का मतलब किसी से अभी कोई रिएक्शन या कुछ किसी तरीके का कोई बिहेवियर शो नहीं कर रहा सेल के बाहर, इनर्ट क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर है। ये हम उसकी कौन सी स्टेज कह रहे हैं, सेल के बाहर, है ना, सेल के बाहर ऐसा दिख रहा है, आउटसाइड सेल ऐसा दिखता है। तो आउटसाइड सेल मेरे पास वायरस कैसा दिखता है, it is inert, it is inert crystalline structure, है ना। वायरस हमारे पास क्या है, इनर्ट है। इनर्ट का क्या मतलब होता है, वायरस हमारे पास इनर्ट, इनर्ट का मतलब किसी से रिएक्ट नहीं कर रहा है। तो वायरस हमारे पास इनर्ट क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर है, है ना, इनर्ट स्ट्रक्चर है और हमारे पास क्या है, क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर है। यहां तक समझ आ गई, यहां तक क्लियर है बेटा? इनर्ट है, क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर है। कौन? वायरस। अब सुनो ध्यान से, हम जब वायरस को ऑब्जर्व करते हैं तो मुझे दो चीज मिलती है, ध्यान से सुनेंगे, दो चीज मिलती है। एक मिलता है, वायरस को जब ऑब्जर्व करते हैं तो मुझे दो चीज मिलती है। एक मिलता है उसका प्रोटीन का कवर, प्रोटीन का कवर, और दूसरा मिलता है मुझे जेनेटिक मटेरियल। यही मेन है जेनेटिक मटेरियल, क्योंकि ये दूसरे सेल में जाकर उसकी मशीनरी को अपने कंट्रोल में लेता है। तो मुझे क्या मिलता है, जेनेटिक मटेरियल मिलता है और मुझे प्रोटीन का कवर मिलता है। इस प्रोटीन के कवर का एक और नाम है प्रोटीन कोट और एक और नाम है कैप्सिड। तो हमें यह समझ में आया कि वायरस सेल के बाहर एक इनर्ट क्रिस्टलाइन टाइप का, क्रिस्टल टाइप का स्ट्रक्चर होता है, उसमें दो पार्ट हैं, बाहर एक प्रोटीन का कवर होता है और अंदर हमारे पास क्या होता है, उसका genetic material. Now this genetic material can be either DNA और आरएनए, इनमें से कुछ भी हो सकता है। डीएनए और आरएनए दोनों में से कुछ भी, और लिख रहा हूं, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, it depending on type of virus, ठीक है। दूसरी बात, इसके बाहर कई बार हमारे पास एक एक्स्ट्रा कवर होता है, वो सारे वायरस में नहीं होता।
एड्स के वायरस जो एचआईवी है उसमें होता है, उसे एनवलप कहते हैं। तो एनवलप एज सच हमें नहीं पढ़ना अभी, सिर्फ ये याद करना है वायरस के दो पार्ट, कैप्सिड और हमारे पास क्या कैप्सिड होता है, उसके अलावा हमारे पास जेनेटिक मटेरियल। अब हम सबसे पहले किसका स्ट्रक्चर जानेंगे, कैप्सिड का, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे किसका स्ट्रक्चर, इसके जेनेटिक मटेरियल का। तो सबसे पहले हम जरा देख लेते हैं कैप्सिड। हाँ, कैप्सिड के बारे में पढ़ते हैं बेटा। कैप्सिड क्या है, ध्यान से देखें बच्चे, कैप्सिड क्या है। देखो, वायरस के साथ एक खास चीज मिलती है हमें, एक स्पेशल चीज ये मिलती है कि वायरस का जो स्ट्रक्चर होता है किसी छोटी यूनिट को बार-बार रिपीट करके बना हुआ होता है। जैसे फॉर एग्जांपल आपको एक वॉल बनानी है, दीवार बनानी है, तो दीवार में जो ब्रिक्स हैं, ईंट हैं, वो बार-बार रिपीट करोगे तो पूरी वॉल बन जाएगी, है ना, पूरी वॉल बन जाएगी। तो वायरस में भी कुछ ऐसा ही है। एक्चुअल में क्या होता है, वायरस में जो कैप्सिड है, जिसे आप प्रोटीन कोट कह रहे हो, ये प्रॉपरली हमारे पास किसका बना है, छोटे-छोटे प्रोटीन के, ये जो छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स हैं इनसे बना हुआ है। इस सिंगल मॉलिक्यूल को हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं कैप्सोमियर। कैप्सोमियर। तो जब हम कैप्सोमियर रिपीट करते हैं बार-बार, जब हम बार-बार कैप्सोमियर क्या करते हैं, रिपीट करते हैं, तो मेरे पास एक स्ट्रक्चर बनता है जिसे कैप्सिड कहते हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं, कैप्सिड। मतलब मैंने बोला कि जैसे ब्रिक्स रिपीट करके आप दीवार बनाते हैं, ईंटें रिपीट करके दीवार बनाते हैं, ऐसे एक छोटी यूनिट होती है कैप्सोमियर, उसको बार-बार रिपीट करके आप क्या बनाते हैं, कैप्सिड। तो मैं ऐसे लिख रहा हूं, देखो, दिस इज कैप्सोमियर, ध्यान दें इसे, दिस इज कैप्सोमियर, ये कैप्सोमियर है। इसको रिपीट करो, इसको क्या करो, बार-बार रिपीट करो, और आपके पास एक प्रोटीन, एक पूरा कवर बन गया, पूरा कवर बन गया जो किस, जिसको आप प्रोटीन कोट कह रहे हो ऐसे, है ना, एक पूरा कवर बन गया जिसको आप क्या बोल रहे हो, प्रोटीन कोट कह रहे हो। तो आपने क्या समझा, आपने यहां पर यह समझा कि एक छोटी यूनिट कैप्सिड है, ठीक है, this is capsomere, sorry capsomere. इस कैप्सोमियर को मैं लिख के पूरे से क्या बना रहा हूं, कैप्सिड बना रहा हूं। अब मुझे एक खास चीज दिखती है बेटा, मुझे ये दिखता है, इस चीज को समझें एक बार, मुझे क्या दिखता है, मैंने कहा ठीक है दिस इज कैप्सिड, जिसे आप प्रोटीन कोड कह रहे हो, ठीक है। दिखता क्या है बच्चे यहाँ पे कि ये जो कैप्सोमियर है ये अरेंज होके अलग-अलग टाइप के कैप्सिड बना सकता है, जिसे कहते हैं उनमें अलग-अलग टाइप की सिमेट्री होती है। जैसे कि अगर ये कैप्सोमियर एक हेलिक्स की फॉर्म में अरेंज हो जाए, जैसे मान लो आप इस कैप्सोमियर को एक थ्रेड पे बांध दो और उस थ्रेड को इस तरीके से घुमाओ कि एक सिलेंडर बन जाए, मतलब इस तरीके एक थ्रेड पर आप कैप्सोमियर बांध दो और उसको ऐसे घुमाओ, ऐसे ऐसे, तो पूरा सिलेंडर बन जाएगा। समझ में आ रहा है? तो हम क्या करेंगे, ऐसा कुछ करने वाले हैं। देखिए हम कुछ इस तरीके का करने वाले हैं यहाँ पे, ध्यान दें बेटा, हम कुछ इस तरीके का सिलेंडर टाइप का स्ट्रक्चर बना देंगे, किससे, कैप्सोमियर से, है ना। कैप्सोमियर से हम सिलेंडर टाइप का ये इस तरीके का स्ट्रक्चर बना देंगे, ऐसा, समझ रहे हैं। तो हमने ये बोला कि जो कैप्सिड है उसकी अलग-अलग शेप बन सकती है डिपेंडिंग ऑन, डिपेंडिंग ऑन कि सिलेंडर जो है हमारे पास वो कैसे बना, ऐसा। तो हमने बोला कि कैप्सो, कैप्सोमियर, देखेंगे ध्यान से, this capsomere can form a capsid which is cylindrical, ठीक है, हेलिकल, इलोंगेटेड, ये वर्ड यूज करते हैं। दिस इज सिलेंड्रिकल या तो हेलिकल या इसे हम क्या बोलते हैं, इलोंगेटेड बोलते हैं। नेक्स्ट इज, नेक्स्ट हमारे पास क्या है कि हम कैप्सोमियर को कुछ इस तरीके से अरेंज करें कि हमारे पास, देखें ध्यान से बेटा, ये मेरे पास मान लो आपने कहा कि एक कैप्सिड तो ऐसी शेप का हो गया, दूसरा मेरे पास ऐसी शेप का हो सकता है जैसे पॉलीगोनल टाइप का, जिसमें आप क्या कर सकते हो, कैप्सोमियर इस फॉर्म में अरेंज कर सकते हो। जैसे मैं ट्राइंगल लगा रहा हूं छोटे-छोटे, कैप्सोमियर इस फॉर्म में अरेंज हो सकते हैं ऐसे। ये चीज समझ आ रही है, इस तरीके से कैप्सोमियर अरेंज है। तो ये एक कैप्सोमियर है, this is one capsomere, this is one capsomere, और उससे मेरे पास जो कैप्सिड बना है उसकी शेप कैसी आई, कैप्सिड की शेप कैसी आई, मैं लिख सकता हूं पॉलीगोनल या एक तरीके से स्फेरिकल बोल देते हैं इसको, ठीक है। आप देखो ध्यान से, तो इसका मतलब ये हुआ कि, uh, we have unit known as capsomere. This capsomere can form capsid, this capsid have few shape और symmetry, one is cylindrical, another is this polygonal. And अगर मैं दोनों को कई बार जोड़ दूं, दोनों को मैं जोड़ के प्रॉपर ऐसा भी बना सकता हूं, इस तरीके से भी बना सकता हूं, देख रहे हैं कि जिसमें मेरे पास पॉलीगोनल भी आ जाए, पॉलीगोनल भी आ गया और साथ में सिलेंड्रिकल भी आ गया, तो इसे कॉम्प्लेक्स बोल देते हैं। इसे हम क्या बोलते हैं, कॉम्प्लेक्स भी बोल देते हैं। आप देख सकते हो इस तरीके का आ सकता है, जिसे आप क्या कह सकते हो, कॉम्प्लेक्स, ठीक है, क्लियर, कॉम्प्लेक्स। तो इसे मिलाकर हम कॉम्प्लेक्स बोल देते हैं। यहां तक समझ आ रहा है? तो हमने समझा कि this capsid can be of different shape, clear. हमारे पास एग्जाम्पल है इसका एक, अगर आप देखें एक वायरस होता है हमारे पास, टीएमवी कहते हैं उसमें, तो उसमें हमारे पास अगर आप ध्यान से देखो, पूछे फर्स्ट डिस्कवर्ड वायरस, हम कहेंगे टीएमवी। टीएमवी में क्या होते हैं, दिस इज कैप्सोमियर, ये हमारे पास कैप्सोमियर है आपके सामने, दिस इज कैप्सोमियर। तो कैप्सोमियर कैसे लगे हुए हैं, सिलेंडर की फॉर्म में लगे हुए हैं, ये देख रहे हैं आप, कैप्सोमियर हमारे पास कैसे लगे हुए हैं, सिलेंडर की फॉर्म में लगे हुए हैं, तो वो ये चीज है। और इसमें हमारे पास जेनेटिक मटेरियल क्या है बेटा, देखो this genetic material is single strand RNA. तो ये स्ट्रक्चर किसका बना हुआ है, टीएमवी का। तो आप याद करोगे कि टीएमवी इलोंगेटेड स्ट्रक्चर होता है या सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर है। ठीक हो गई बात, ठीक है। अब हम क्या देख सकते हैं, अब हम ये समझ सकते हैं। तो ये बेटा अगर आपको समझ में आए, ये फर्स्ट डिस्कवर्ड वायरस है, टीएमवी जो है हमारे पास फर्स्ट डिस्कवर्ड वायरस है। तो अब हम क्या जाएँगे, अब हम इसके बारे में जानेंगे। देखिए हमने क्या पढ़ना था, हमने इसकी सिमेट्री पढ़ ली, कैप्सिड के बारे में जान लिया, अब हम इसके जेनेटिक मटेरियल के बारे में जानेंगे। एक इंपॉर्टेंट चीज ये है बेटा, यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज ये है कि वायरस की टाइप किस बात पे डिपेंड करती है, नाम कि उसमें जेनेटिक मटेरियल क्या है। एक क्लासिफिकेशन ये होती है। जैसे आप अभी आजकल जो उसके कोविड के बारे में जानते हैं, तो उसके बारे में जब आप किसी, अ, न्यूज़पेपर में या प्रॉपरली रीड करेंगे तो पहली स्टेटमेंट आती है it is single strand RNA virus. तो on the basis of genetic material we can also classify virus, है ना। तो हम कैसे करेंगे देख लेते हैं। तो हमने क्या किया, हमने कहा यार जेनेटिक मटेरियल जो है दो हो सकते हैं, या तो जेनेटिक मटेरियल क्या होगा, हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, जेनेटिक मटेरियल की। अब हम स्ट्रक्चर पे किसकी बात कर रहे हैं, जेनेटिक मटेरियल की, कि वायरस में जेनेटिक मटेरियल कैसा है। ठीक है, तो हमने ये ऑब्जर्व किया, हमने ये ऑब्जर्व किया वायरस में, ध्यान देंगे बेटा, हमने ये ऑब्जर्व किया वायरस में कि जेनेटिक मटेरियल दो टाइप का हो सकता है। या तो जेनेटिक मटेरियल हमारे पास क्या होगा, डीएनए होगा, या जेनेटिक मटेरियल हमारे पास क्या होगा, आरएनए होगा। ठीक है, या तो डीएनए होगा या हमारे पास आरएनए होगा। Now DNA is known as deoxy, नहीं डीएनए की फुल फॉर्म क्यों चाहिए आपको, चलो ठीक है, राइबोज न्यूक्लिक एसिड, पर आपको इसके बारे में बताना, ध्यान से सुनेंगे बेटा। डीएनए भी दो तरीके से हो सकता है, एक ऐसा डीएनए, देखो हमारे सारे लिविंग सेल में डीएनए डबल स्ट्रैंडेड ही होता है, इनके अंदर ऐसा सिंगल स्ट्रैंड भी हो सकता है, सिंगल स्ट्रैंड डीएनए। एसएसडीएनए का क्या मतलब है, SSDNA is single strand DNA हो सकता है। ठीक है, ऐसा भी हो सकता है कि इसमें डीएसडीएनए हो ना, what is dsDNA, double stranded DNA भी हो सकता है। ठीक है, तो हमें इनके नाम जानने हैं। तो हमने क्या पढ़ा, समझो ध्यान से, हमने पढ़ा कि genetic material can be DNA, तो डीएनए वायरस कहेंगे। DNA can be single strand और double strand DNA. Single strand DNA class twelfth की एनसीईआरटी में एक वायरस दे रखा है, इसका नाम ये है बेटा, क्लास ट्वेल्थ के चैप्टर सिक्स में स्टार्टिंग में, मतलब बेसिकली सेकंड पेज पे ये नाम मिल जाएगा आपको five into one seventy four, chapter six molecular genetics में। डबल स्टैंडर्ड डीएनए के कुछ नाम याद करने हैं आपने, ठीक है, क्लियर। कुछ नाम याद करने हैं कि कौन-कौन से हमारे पास, अ, डबल स्टैंडर्ड डीएनए वायरस होते हैं। एक सबसे इंपॉर्टेंट देखो, कुछ नाम आपको आने चाहिए इसमें, जैसे हेपेटाइटिस का वायरस है, हेपेटाइटिस, ठीक है। उसके बाद हमारे पास एक डिजीज होती है स्किन से रिलेटेड, हर्पिस कहते हैं, है ना, एक वायरस से होती है, हर्पिस, हेपेटाइटिस, ये दो हो गए हमारे पास। कौन से हमारे पास? डबल स्टैंडर्ड डीएनए, ठीक, ये चीज समझ आ रहा है, क्लियर। उसके अलावा चिकन पॉक्स, तो चिकन पॉक्स जो होता है वो डबल स्टैंडर्ड डीएनए वायरस से होता है, क्वेश्चन वगैरह आ जाते हैं ऐसे। अगर मैं सिंगल स्ट्रैंड, मैं आरएनए की बात करूं तो आरएनए में भी दो पॉसिबिलिटीज हैं, सिंगल स्ट्रैंड आरएनए हो सकता है और डबल स्ट्रैंडेड आरएनए हो सकता है। अब सिंगल स्ट्रैंड आरएनए काफी सारे आपको मिल जाएंगे और कोविड भी इसी में आता है। सिंगल स्ट्रैंड आरएनए में सबसे पहले आप याद करें एचआईवी, फिर याद करें इन्फ्लुएंजा, फिर याद करें टीएमवी, टोबैको मोज़ेक वायरस, ठीक है। फिर जो आपने एक टीका लगता है एमएमआर का, मीजल्स, मम्स, ठीक है, रैबिस, आर से रैबिस नहीं होता, उसमें रुबेला होता है, पर मैं रैबिस याद करवा रहा हूं अभी आपको। रैबिस, राइनो, राइनो होता है कॉमन कोल्ड का, और उसके अलावा बेटा रैबिस, राइनो, हम लोग कोविड लिख सकते हैं। जितने भी नए वायरस डिस्कवर होते हैं नॉर्मली वो सिंगल स्ट्रैंड आरएनए वायरस होते हैं, है ना। नॉर्मली क्या होता है, जैसे ईबोला वायरस आया था, ठीक है, नीपा आया था, नीपा एन आई पी ए एच करके नीपा, तो नॉर्मली वो क्या आते हैं, सिंगल स्ट्रैंड आरएनए वायरस आते हैं, ठीक है। और हमें क्या मिलता है बेटा, डबल स्ट्रैंडेड आरएनए वायरस कम है, ये मतलब हम उतने वायरस नहीं पढ़ते, तो यहाँ पर रियो वायरस लिख सकते हो, ठीक है। तो आपको जो याद करने होते हैं, मान लो मैं कहूं कि कौन से याद करने हैं, ये कर सकते हो, और ये, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए और सिंगल स्ट्रैंड आरएनए। एनसीईआरटी ने एक जनरल, मतलब एक जनरल ट्रेंड दिया है, मतलब वो हंड्रेड परसेंट हर जगह ट्रू नहीं है, पर एक जनरल ट्रेंड दिया है कि जो प्लांट को वायरस अटैक करते हैं वो सिंगल स्ट्रैंड आरएनए होते हैं, ठीक है, बैक्टीरिया को अटैक करने वाले डबल स्ट्रैंडेड डीएनए होते हैं। तो एक जनरल ट्रेंड जो दिया है मतलब एनसीईआरटी ने, वो क्या दिया है वो देख लेते हैं एक बार। एनसीईआरटी ने बोला है कि जो वायरस जो है, वायरस विच अटैक प्लांट, ध्यान से देखें, वायरस जो हमारे पास है, वायरस जो प्लांट को अटैक करते हैं, ऐसा नहीं हंड्रेड परसेंट ट्रू है, तो वायरस विच अटैक प्लांट, जो प्लांट को अटैक करते हैं, उससे वो basically single strand RNA virus होते हैं, ठीक है, क्लियर। दूसरा तो वायरस विच अटैक बैक्टीरिया, वो हमारे पास डबल स्ट्रैंडेड बेसिकली क्या है, वो हमारे पास क्या है, ध्यान से सुने, वायरस विच अटैक बैक्टीरिया हमारे पास वो क्या है, ध्यान से देखेंगे, जो बैक्टीरिया को अटैक करेंगे, ये हमने सिंगल स्ट्रैंड आरएनए वायरस लिख दिया, और जो बैक्टीरिया को अटैक करें वो डबल स्ट्रैंडेड डीएनए वायरस होते हैं। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात हो गई। और जो एनिमल को अटैक करते हैं, वायरस विच अटैक एनिमल, जो नॉर्मली अटैक करते हैं एनिमल्स को, उसमें बेटा आरएनए डीएनए दोनों होता है, ठीक है। उसमें हमारे पास क्या होता है, सिंगल स्ट्रैंड आरएनए वायरस तो है ही, जैसे कोविड आपके सामने है, ठीक है, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए भी है, क्लियर, और single strand RNA virus, sorry double strand RNA virus है। यहां पर भी आप लिख सकते हो डबल स्ट्रैंड आरएनए वायरस है, ठीक है, क्लियर। तो वायरस विच अटैक एनिमल आपके सामने है, वायरस जो एनिमल को अटैक कर रहा है वो क्या है, ठीक है, वो क्या है वो आपके सामने है, ठीक है। It is single strand RNA virus, double strand DNA, double strand RNA virus. तो बेसिकली ये ज्यादा बड़े ग्रुप है जो अटैक करते हैं, सिंगल स्ट्रैंड आरएनए और double strand DNA virus, clear है। बैक्टीरिया को अटैक करने वाले वायरस के लिए हम एक वर्ड यूज कर देते हैं, बैक्टीरियोफाज। देखो जो बैक्टीरिया को अटैक करेगा उसका नाम क्या रख देते हैं, बैक्टीरियोफाज। फाज वर्ड वायरस के लिए ला रहे हैं, ठीक है। Attack bacteria, virus which attack bacteria. तो इसीलिए अगर मैं आपसे कहूं प्लांट वाले को क्या लिखोगे, तो उसके लिए लिखोगे आप फाइटोफाज, फाइटोफाज। एनिमल वाले को क्या लिखोगे, जूफाज। ऐसी टर्म्स हम लोग यूज कर सकते हैं। यहां तक समझ आ गई? मुझे लग रहा है ये चीज क्लियर होनी चाहिए यहां तक, ठीक है। जैसे अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें कुछ कॉमन वायरस की, तो मेरे पास कुछ कॉमन वायरस जो आपके सिलेबस में है उसमें सबसे पहले आपके पास टीएमवी है। टीएमवी पे बेटा सबसे ज्यादा काम हुआ था, इसकी फुल फॉर्म है टोबैको मोज़ेइक वायरस, ठीक है, क्लियर। ऐसे और भी होता है, चिली मोज़ेइक वायरस है ना, चिली की लीफ को अटैक करता है, तो टोबैको मोज़ेइक वायरस। और ये एक्चुअल में क्या है, सिंगल स्ट्रैंड आरएनए वायरस है। ये एक्चुअल में क्या है, ध्यान से सुनेंगे, ये एक्चुअल में क्या है, this is single strand RNA virus.
ये सिंगल स्ट्रैंड क्या है? आरएनए वायरस। यहां तक समझे। तो टोबैको मोज़ेक वायरस जो है हमारे पास वो सिंगल स्ट्रैंड आरएनए वायरस है, मतलब सिंगल स्ट्रैंड है और हमारे पास आरएनए वायरस है। हम बात कर रहे हैं टीएमवी की। ये चीज समझ आ रही है बेटा, टीएमवी की। अब ये इसका स्ट्रक्चर आप देखो, इसकी शेप कैसी बनाई है मैंने, शेप बनाई है इलोंगेटेड, आप देखिए ये रहा। और इसमें ये सारे क्या है, ये छोटे छोटे जो दिखा रखे हैं ये कैप्सोमियर है, ये एक कैप्सोमियर है और पूरा स्ट्रक्चर हमारे पास क्या बन गया है, कैप्सिड। ठीक है, क्लियर, ये चीज समझ आ रही है। अब देखो जरा, एक और वायरस जो आपके सिलेबस में है वो ये है, ये बेटा बैक्टीरियोफाज है। बैक्टीरियोफाज का मतलब ये है कि बैक्टीरिया को अटैक करता है, दिस इज बैक्टीरियोफाज। और ये बेसिकली किसको अटैक करता है, अटैक करता है ई कोलाई को। तो इस पे काफी एक्सपेरिमेंट हुए हैं ना, ई कोलाई को अटैक कर रहा है तो इस पे काफी एक्सपेरिमेंट हुए हैं। इसे टी फोर बैक्टीरियोफाज कह रहे हैं। इसमें ये वाले पार्ट को हेड कहते हैं। देखिए this part is known as head. तो ये जो हेड है इसके अंदर जेनेटिक मटेरियल होता है, मतलब जेनेटिक मटेरियल। नाउ इसका जेनेटिक मटेरियल क्या है आप देखो, याद करो हमने क्या बोला था, हमने कहा था most of the bacteria have genetic material double stranded DNA. तो ये इसका जेनेटिक मटेरियल है। यहां पर, यहां पर ये वाला एरिया जो बेसिकली सिलेंड्रिकल है इसे हम शीथ कहते हैं। क्या बोलते हैं, शीथ। ठीक, यहां पर कॉलर होता है, ठीक है, और लास्ट में यहां पर एंड प्लेट होता है जिसे बेस प्लेट कह रहे हैं। इस बेस प्लेट से ये टेल जैसी चीज आती है जिसकी हेल्प से वो अटैच होता है किस पर, किस पर जाकर अटैच होता है, होस्ट सेल पे। तो देखो क्या क्या पार्ट याद करने हैं। This is known as head, this is sheath, बीच में नेक है यहाँ, फिर ये टेल फाइबर है, दीज आर टेल फाइबर है ना, टेल फाइबर है, इससे वो अटैच होता है। क्लियर। तो ये वो स्ट्रक्चर है बैक्टीरियोफाज का जो आपके एनसीईआरटी में आपको आना भी चाहिए। और ये दो स्ट्रक्चर हम लोग दिखा रहे हैं, दो अलग-अलग बैक्टीरिया सॉरी वायरस के। One is which attack bacteria, another which attack plant. Bacteriophage आपके, आपका साथ देगा टिल ट्वेल्थ में भी, वहां पर भी कुछ उसके एक्शन दे रखे हैं मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स में जो आपको काम आएगा, है ना। तो इसलिए इसका स्ट्रक्चर जान लो। इसका जेनेटिक मटेरियल कहाँ होता है, हेड में, और वो क्या होता है बेटा, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए होता है। कई बार हम क्या करते हैं, हमने एग्जाम्पल्स वगैरह तो इसके पढ़ लिए, कई बार हम क्या पढ़ते हैं बेटा, ये पढ़ते हैं कि इनकी अटैक करने की साइकिल कैसी होती है। असल में क्या होता है कि वायरस किसी होस्ट को कैसे अटैक करता है उसको हम दो तरह की साइकिल में डिवाइड करते हैं, लाइटिक और लाइसोजेनिक। हमें लाइटिक आपको समझानी है कैसे होती है, ठीक है, वो आपको सीखना है और इंपॉर्टेंट भी है आपके लिए। तो जानिए लाइटिक साइकिल एग्जैक्टली होती क्या है। देखिए जैसे आप अगर देखें कि नॉर्मली क्या होता है, ये मान लो कोई बैक्टीरिया है, दिस इज बैक्टीरिया।
ठीक है, लाइटिक साइकिल का मतलब क्या है? It is infection cycle of virus, कि किस तरीके से वायरस अटैक करता है, है ना। साइकिल ऑफ वायरस नॉर्मली कैसे अटैक करता है, तो एक लाइटिक होती है, लाइटिक का मतलब ये होता है लाइसिस, लाइसिस का मतलब ये होस्ट सेल को तोड़ देगा। नाउ दिस इज वायरस। अगर आप देख सकें ये वायरस बैक्टीरियोफाज है जिसमें ये हेड है और ये शीथ है और ये टेल है और ये इसका यहाँ जेनेटिक मटेरियल है। ये चीज समझ आ रही है, क्लियर? तो ये मेरे पास क्या बनाया मैंने, बैक्टीरियोफाज बनाया। अब आपको एक चीज समझ आनी चाहिए, जब हमने इसकी स्टार्टिंग करी थी टॉपिक की तो हमने कहा था जेनेटिक मटेरियल एंटर करता है। तो एग्जाम्पल देख लेते हैं एक बार क्या हो रहा है एग्जैक्टली। ठीक है, ये वायरस का ये बैक्टीरिया है बेटा, दिस इज बैक्टीरिया, है ना। इस बैक्टीरिया में जेनेटिक मटेरियल आ जाएगा, किसका आ जाएगा, वायरस का। तो ये बैक्टीरिया का अपना जेनेटिक मटेरियल है और इसमें इस वायरस का, ये देखिए ये टेल फाइबर से एट से अटैच हो गया, इसका जेनेटिक मटेरियल, वायरस का जेनेटिक मटेरियल यहां आ गया, ये रहा, ये रहा। ठीक है, तो अगर मैं लिखूं आपको क्या-क्या चीज है यहां पर, दिस इज जेनेटिक मटेरियल किसका, बैक्टीरिया का, इसका अपना जेनेटिक मटेरियल तो होगा ही ना, बैक्टीरिया, और ये जो है ये वायरस का जेनेटिक मटेरियल है। तो अब इसको, इसको पूरी मशीनरी को अपने कंट्रोल में लेना है। तो अगर आपसे पूछा जाए स्टेप्स बताओ तो आप कहोगे सबसे पहला स्टेप ये इन्फेक्शन है। इन्फेक्शन, इन्फेक्शन के लिए क्या करता है, ये टेल फाइबर से अटैच होता है, उसके बाद एंजाइम बनाता है जिससे इसमें एंटर कर जाता है इसका जेनेटिक मटेरियल। अब ये क्या करेगा बेटा, अब ये इसकी होस्ट के जेनेटिक मटेरियल को तोड़ देगा। मतलब ये क्या करने वाला है, होस्ट के जेनेटिक मटेरियल को ब्रेक कर देगा। होस्ट क्या, बैक्टीरिया, तो बैक्टीरिया के जेनेटिक मटेरियल को तोड़ दिया इसने, देख रहे हो, इसको तोड़ देगा पीसीज में, क्योंकि उसको वो मशीनरी अपने कंट्रोल में करनी है, उसके लिए उसने एंजाइम बनवाए होंगे अपने डीएनए से। ये वायरस का डीएनए, ये किसका डीएनए है, वायरस का, और इसके ऊपर ये वो चीज जो एंटर करा था जिससे वो हो सकता है अभी भी अटैच रहे, उससे कोई मतलब नहीं, जरूरत नहीं है उसकी। ठीक है, ये चीज समझ आ रहा है, वायरस का डीएनए, और ये किसका डीएनए टूट गया, ये न्यूक्लियोइड को इसने क्या कर दिया, ब्रेक कर दिया। न्यूक्लियोइड किसका डीएनए, बैक्टीरिया का। अब क्या होगा, वायरस ने तोड़कर मशीनरी अपने कंट्रोल में कर ली। देखो इसका डीएनए टूटते ही ये इस डीएनए ने ये पूरा चीज सेल अपने कंट्रोल में कर लिया। अब इससे ये अपने लिए प्रोटीन बनवाएगा, कहेगा तू मेरे लिए बना प्रोटीन। क्या बनाएगा प्रोटीन, कहेगा तू पहले तो प्रोटीन कोट बना और डीएनए को डबल करवा। तो कहेगा ठीक है, देखो वो कहेगा कि भाई आप मेरे इस डीएनए की कॉपी बनवाइए, उसके लिए एंजाइम चाहिए, ठीक है, उसके साथ कहेगा कि आप प्रोटीन का कवर भी बनवाइए। ये प्रोटीन का क्या कर दिया, कवर बनवा दिया। तो ये चीज समझ रहे हो, पूरा वायरस कैसे बनवा रहा है, इससे प्रो-, ये वाला प्रोटीन का जो कवर है वो सेल के अंदर बनवा रहा है। तो ये प्रोटीन का कवर बनवा दिया उसके अंदर, और साथ में डीएनए की कॉपी बनवा दी, क्योंकि उसने मशीनरी को अपने कंट्रोल में ले लिया। ठीक, अब क्या करें, अब वो उसकी पैकिंग करेगा। क्या करेगा? पैकिंग। तो first is infection, second is DNA enter करा दो, थर्ड क्या करा दो, न्यूक्लियोइड को ब्रेक करा दो। क्या तोड़वा दिया आपने? न्यूक्लियोइड को ब्रेक करा दिया। फोर्थ लिख दो, कॉपी बन गई। किसकी कॉपी? कॉपी ऑफ डीएनए, फिर कैप्सिड कोट, प्रोटीन कोट बन गया। अब इसमें इसको पैक करा दो। किसको पैक कराना है बेटा? इसमें इसको पैक करा दो, मतलब वायरस को रेडी करा दो क्या वो सेल को तोड़ के जाने, बाहर जाने के लिए रेडी हो गया कि भाई अब तो देखो कॉपीज बन गई। और ये एक दो कॉपीज नहीं बेटा, लाखों कॉपीज तक बन, बन सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ऐसे देख रहे हो, एक सेल के अंदर खूब सारी कॉपी वायरस की आ गई। अब ये इस सेल को तोड़ देगा, है ना। अब इसका काम पूरा हो गया, अब ये सेल इसके किसी काम का नहीं है, नाउ इट ब्रेक, ठीक है। और ये फाइनली क्या करेगा, इस तरीके से एक फ्रेश इंफेक्शन के लिए निकल जाए। आप देखो कितनी तेजी से इसने अपना नंबर बढ़ा लिया, तो ये फ्रेश इंफेक्शन के लिए ऐसे निकल जाएगा, ठीक है, और फिर से फ्रेश इंफेक्शन करेगा। Now this type of cycle is known as lytic cycle. आप देख लीजिए लाइटिक साइकिल में यहां लाइसिस हो रही है। लाइसिस का मतलब सेल को तोड़ना, सेल को तोड़ दिया। कई बार क्या होता है, कई बार क्या होता है, वायरस का जो डीएनए एंटर करता है वो इसको तोड़ता नहीं है, सेल को कॉपी नहीं बनाता, वो इसके साथ आके जुड़ जाता है, इसके साथ, मतलब इस न्यूक्लियोइड के या किसी डीएनए के साथ जुड़ जाता है होस्ट सेल के, और उसके साथ ही मल्टीप्लाई करता है। उसे हम लाइसोजेनिक साइकिल कहते हैं, ठीक है, लाइसोजेनिक साइकिल कहते हैं। यहां तक समझ आ गया, ठीक हो गई बात। तो ये आपके पास एक लाइटिक साइकिल है जो आप सीख सकते हो, ठीक है, क्लियर। अब आपको बेटा वायरस में ये समझना है कि हमारे पास और कौन सी साइकिल पॉसिबल थी। हमने कहा था कि अगर वो उसको नहीं छोड़ेगा तो एक, हमने कहा कि वायरस के मल्टीप्लाई करने की दो साइकिल थी। हमने बताया कि वायरस अपनी कॉपी दो तरीके से बना सकता है, one is lytic cycle, another is lysogenic cycle, ठीक है। लाइटिक साइकिल और लाइसोजेनिक साइकिल, ध्यान से सुनना, लाइटिक साइकिल और लाइसोजेनिक साइकिल ये दो साइकिल हैं जिसके थ्रू वो क्या करता है, मल्टीप्लाई करता है। लाइटिक में वो होस्ट सेल को ब्रेक करता है, क्लियर। इसमें ये होस्ट सेल को ब्रेक नहीं करता, उसके साथ मल्टीप्लाई करता है। कैसे मल्टीप्लाई करता है कि जो ये मान लो सेल है, ये मेरे पास डीएनए है, न्यूक्लियोइड है, मान लो ये वायरस का डीएनए है, ये इसके साथ जुड़ जाता है। तो जब बैक्टीरिया का सेल डिवाइड करता है उसके साथ साथ वायरस भी डिवाइड करता है। और ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कि न्यूक्लियोइड किसका डीएनए है, बैक्टीरिया का।
और वायरस का डीएनए इसके साथ जुड़ गया। देख रहे हो, वायरस का डीएनए इसके साथ जुड़ गया, इसके साथ जुड़ गया। इसके लिए एक टर्म यूज करते थे, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है ये, प्रोफेज। प्रोफेज वर्ड यूज करते थे ना, जुड़े हुए, अगर ये जुड़ा हुआ उसके लिए एक टर्म यूज करते थे प्रोफेज। ठीक है, क्लियर। चलिए अब हम बेटा अब एक टॉपिक हम लोग देख सकते हैं वायरस के बाद, दैट इज वायरॉइड्स। ये क्या होता है, है ना। असल में क्या हुआ कि जैसे जैसे 1950s में इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप डिस्कवर हुआ, तो उसके बाद कहानी किधर गई है हमारे पास कि हमने सेल के अल्ट्रा स्ट्रक्चर्स देख लिए बहुत डिटेल में, माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, इनके बारे में देख लिया। उसके साथ साथ मुझे नए इन्फेक्शियस एजेंट भी मिले, कोई ऐसे एजेंट जो अदर देन वायरस थे। आप खुद से सोचो, वायरस की डिस्कवरी तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप आने से पहले हो गई थी, प्रॉपर स्ट्रक्चर हम उसके बाद देख पाए। लेकिन जैसे ही इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप डिस्कवर हुआ तो कुछ नए इन्फेक्शियस एजेंट भी आ गए। अब ये रहे तो पहले से होंगे पर डिस्कवर हो सकता है बाद में हुए हो। तो वायरॉइड एक ऐसा ही इन्फेक्शियस एजेंट है। एक्चुअल में वायरॉइड्स क्या होता है, इसको डिस्कवर किया है टीओ डाइनर ने 1971 में। तो आप ये समझिए 1950s के बाद की बात है। ठीक है, दूसरी बात, वायरॉइड एक्चुअल में क्या होता है बेटा, it is, it is single strand RNA without protein coat. बिना प्रोटीन कोट का एक आरएनए है जो इन्फेक्शियस है, विच इज इन्फेक्शियस, जो क्या है, इन्फेक्शन कर सकता है। और ये कहां स्टडी किया गया, हुआ ये था कि पोटैटो में, पोटैटो के प्लांट में हमारे पास, हमारे पास एक डिजीज हुई थी जिसका नाम था पीएसटीडी। पीएसटीडी की फुल फॉर्म है पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज। इस डिजीज से मुझे जो इन्फेक्शियस एजेंट मिला, मुझे इस डिजीज से जो इन्फेक्शियस एजेंट मिला, पीएसटीडी जो हुई, उससे जो इन्फेक्शियस एजेंट मिला वो ये था। पता ये चला कि ये जो इन्फेक्शियस एजेंट है, ध्यान से सुने, ये जो इन्फेक्शियस एजेंट मिला मुझे वो कुछ इस तरीके का है, ठीक है, कुछ इस तरीके का है जिसे हम कह रहे हैं वो सिंगल स्ट्रैंड आरएनए है, कोई वायरस नहीं है, सिंगल स्ट्रैंड आरएनए है। तो वो तो वायरस से भी छोटा हो गया, ठीक है, क्योंकि अगर आप देखें वायरस में दो चीज होती है, प्रोटीन कोट और जेनेटिक मटेरियल। अगर मैं प्रोटीन कोट हटा दूं तो सिर्फ जेनेटिक मटेरियल बच जाएगा, ठीक है, हमारे पास क्या बच जाएगा, जेनेटिक मटेरियल बच जाएगा। तो हमें फाइनली क्या मिला, इस चीज को समझो कि मान लो मैं क्या करूं, ऐसे जेनेटिक तो सा-, खाली ये बच जाएगा, है ना। तो हमने ये देखा कि भाई इनमें तो सिर्फ क्या होता है, सिंगल स्ट्रैंड आरएनए। अब इसके क्या फीचर है, देखो सिंगल स्ट्रैंड आरएनए था जिसका लो मॉलिक्यूलर वेट था, मॉलिक्यूलर वेट क्या था? लो था, ठीक है। दूसरा बेटा वो सर्कुलर होता है, स्मॉल साइज का था, स्मॉल साइज का था। अगर आप ध्यान दें साइज स्मॉलर देन वायरस आएगा, क्योंकि वायरस में तो दो चीजें इंक्लूड हो गई ना, बाहर कवर अंदर आरएनए वगैरह जो भी चीज हो सकती थी, तो वायरस में तो दो चीजें इंक्लूड हो गई। यहां पर क्या आएगा, सिर्फ कवर है ना, सिर्फ कवर है, ध्यान से सुन रहे, कवर नहीं है, सॉरी, सिर्फ जेनेटिक मटेरियल है, और वो भी क्या है, सिंगल स्ट्रैंड आरएनए जिसका लो मॉलिक्यूलर वेट है, और वो एक तरीके से सर्कुलर होता है, वो होता भी सर्कुलर है बेटा। तो viroids are special infectious agent जिसमें प्रोटीन कोट नहीं है, सिर्फ आरएनए है जो इन्फेक्शियस है, ठीक है, क्लियर। अब ये तो ठीक है, वायरॉइड हमें समझ आया आरएनए इन्फेक्शियस है क्योंकि आरएनए में कैपेबिलिटी तो है, क्योंकि आरएनए में इंफॉर्मेशन होती है। लेकिन बड़ी स्ट्रेंज बात हुई कि, अ, हमारे पास नाइनटीन, सॉरी, टू थाउजेंड, अ, वन में या 2000 में एक स्पेशल इन्फेक्शियस एजेंट मिले जिन्हें प्रायोन्स कहते हैं। एनसीईआरटी ने नाम तो नहीं दिया है साइंटिस्ट का, लेकिन एक साइंटिस्ट थे प्रूसिनर, उन्होंने देखा कि शीप जो होती है, शीप भेड़, उसके अंदर एक खास तरह की डिजीज मिलती है जिसे स्क्रेपी डिजीज कहते हैं। वो क्या करते हैं, मतलब किसी रफ सरफेस पे जाके अपनी स्किन, स्किन को रब करते थे, ऐसी डिजीज मिलती थी। पता ये चला इसका जो मेन रीजन है, उनको ऐसा क्यों बिहेवियर है, पता ये चला कि उनके ब्रेन में एक न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है जिसे हम प्रायोन्स कह रहे हैं, जिसकी, जिसका कारण प्रायोन्स है। तो उस डिजीज का नाम स्क्रेपी डिजीज रखा गया और ये पता लगाया गया कि यार ये एक नए इन्फेक्शियस एजेंट है जो प्रायोन्स हैं। तो एक्चुअल में प्रायोन्स क्या होते हैं? Prions are only protein coat जो इन्फेक्शियस है। मैं प्रोटीन कोट लिख रहा हूं, मैं यहां पर प्रोटीन लिखना चाहिए, जो क्या कर सकती है, कैन कॉज इन्फेक्शन। एक्चुअल में क्या होता है, ध्यान से सुनेंगे, एक्चुअल में क्या होता है, प्रायोन्स एक स्पेशल टाइप की प्रोटीन्स हैं, ध्यान से सुने, प्रायोन्स क्या है, प्रोटीन्स हैं। ये प्रोटीन्स क्या करती हैं, किसी और प्रोटीन की, सम अदर प्रोटीन की मिसफोल्डिंग कराती है। किसी और प्रोटीन की नॉर्मल फोल्डिंग मान लो ये है, उसकी मिसफोल्डिंग करा देती है। मिसफोल्डिंग मतलब वो रॉन्ग फोल्ड हो जाती है। तो ये क्या करते हैं बेटा, आप देख सकते हो, मैं इस चीज को समझा रहा हूं आपको। मैं कह रहा हूं कि मान लो कोई नॉर्मल प्रोटीन ऐसे फोल्ड है, उसको इसने गलत फोल्ड करा दिया, रॉन्ग फोल्ड करा दिया। ये किसने कराया? प्रायोन्स ने। ये नॉर्मल फोल्डिंग थी, उसकी वजह से डिजीज हुई है और ये इन्फेक्शियस है, मतलब अगले जाएगा तो ये, ये किसी और सेल में, किसी और ऑर्गेनिज्म में जाकर ये काम कर सकता है। तो प्रायोन्स एक प्रोटीन्स हैं जो किसी और ऑर्गेनिज्म में जाकर उसकी नॉर्मल प्रोटीन को मिसफोल्डिंग, रॉन्ग फोल्डिंग करा सकती है। This is prions. तो ये रिसेंटली मान के चलिए 2000 के अराउंड डिस्कवर हुए हैं और ये, ये न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर करते हैं। न्यूरोलॉजिकल मतलब responsible for brain related, responsible for हम कह रहे हैं brain related, neurological, neurological problem कर रहा है। और इसके एग्जाम्पल जो थे, जो फर्स्ट टाइम डिस्कवर हुआ, that was scrapie disease. Scrapie disease sheep में। एक डिजीज और होती है उसे मैड काउ डिजीज कहते हैं, मैड काउ डिजीज कैटल में, और इवन ह्यूमन में मिला, कुरु ट्राइब थी उसमें, है ना, और वो था हमारे पास सीजेडी बोलते हैं उसको, क्लियर। सीजेडी हमारे पास है क्रुट्ज, हमारे पास फेल्ट सिंड्रोम, क्रुट्जफेल्ट जैकब डिजीज कह रहे हैं। तो ये डिजीज ह्यूमन में मिली बेटा, ये वाली किसमें मिली, ह्यूमन में। तो ये जो प्रायोन्स हैं ये बेसिकली क्या करते हैं, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर करते हैं, प्रोटीन की फोल्डिंग गड़बड़ करके। ये प्रोटीन के कवर हैं। तो अगर मैं इसके क्वेश्चन कैसे आएँगे, प्रायोन्स क्या है, वायरॉइड्स क्या है, आपस में कंपैरिजन। अगर मैं साइज देखूँ, एनसीईआरटी बोलती है कि वायरस का साइज, ध्यान से सुने, वायरस का size can be equal to prions का साइज, क्योंकि ये प्रोटीन है, एंड इन दोनों का साइज ग्रेटर होगा किससे, वायरॉइड के साइज से, क्योंकि वायरॉइड सिर्फ जेनेटिक मटेरियल है। यहां तक समझ आ रहा है। अब कई बार क्वेश्चन ये आ जाते हैं कि राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन क्या है, what is ribonucleoprotein. Now ribonucleoprotein का मतलब होता है कि कोई ऐसी चीज जिसमें न्यूक्लिक एसिड हो, साथ में क्या हो, न्यूक्लिक एसिड के साथ में प्रोटीन हो। तो ऐसी चीज तो वायरस है, वायरॉइड्स नहीं है। देखो वायरस तो है, वायरॉइड्स में क्या है, सिर्फ आरएनए है। प्रायोन्स भी नहीं है क्योंकि प्रायोन्स में सिर्फ प्रोटीन है। तो राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन कौन होगा, सिर्फ वायरस, मतलब जिसमें न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन दोनों हो। इस तरह के क्वेश्चंस बेटा इससे आते हैं, क्लियर। अब एक और ऑर्गेनिज्म है जिनके बारे में हमें जानना चाहिए, जो है लाइकन्स, है ना। लाइकन्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं और आपको समझ आना चाहिए लाइकन्स की क्या इंपॉर्टेंस है। हुआ ये बेटा कि जब एल्गी अर्थ पर आई तो वो एक खास तरह के ऑर्गेनिज्म के साथ सिम्बायोटिक एसोसिएशन में आई, उसका नाम था फंजाई। मैंने क्वेश्चन पूछा था एल्गी लाइकन में एल्गी और फंजाई में से क्या ज्यादा होता है। बेसिकली हमारे पास फंजाई ज्यादा होता है, अराउंड 90%। तो लाइकन एक्चुअल में क्या है, it is symbiotic association. Symbiotic association मतलब एक ऐसी एसोसिएशन जिसमें दोनों को बेनिफिट हो रहा है। सिम्बायोटिक एसोसिएशन बिटवीन हमारे पास एल्गी एंड फंजाई, एल्गी और फंजाई के बीच की सिम्बायोटिक एसोसिएशन को हम लाइकन कह रहे हैं। यहां तक समझ आ रहा है, इसको हम क्या बोल रहे हैं, लाइकन बोल रहे हैं। दूसरी बात, दूसरी बात बहुत important, second point, second point ये है बेटा, इसको हमने लाइकन बोल दिया, सिम्बायोटिक एसोसिएशन बिटवीन एल्गी और फंजाई को हमने क्या नाम दे दिया, लाइकन नाम दे दिया। अब जरा समझना इसे, देखो इसमें एल्गी जो है वो नॉर्मली सिंगल सेल की होती है, सिंगल सेल की होती है। उसमें दो ऑप्शन होते हैं, या तो नॉर्मल ग्रीन एल्गी हो सकती है और साथ में साइनोबैक्टीरिया सिंगल सेल वाले यूनिसेलुलर, ये दोनों पॉसिबल हैं। और ये सिर्फ टेन परसेंट के अराउंड होता है और इसके लिए वर्ड यूज करते हैं फाइकोबायोंट। क्या वर्ड यूज करते हैं? फाइकोबायोंट। समझ लो इस बात को, ठीक है। तो एल्गी जो होगी वो सिंगल सेल की होगी, ठीक है, क्लियर। और जो फंजाई होगी बेटा, फंजाई, फंजाई हमारे पास डेफिनेटली मल्टी सेलुलर है जो हमारे पास होती है, ठीक है। और फंजाई में मेनली एस्कोमाइस्टीज होते हैं, मेनली क्या होते हैं? एस्कोमाइस्टीज। ये वाली ग्रुप ज्यादा होते हैं, अराउंड ये नाइंटी परसेंट होती है। और इसके लिए वर्ड यूज करते हैं माइकोबायोंट। इसका काम फोटोसिंथेसिस है, खाना बनाना है, ठीक है। और इसका काम बेटा वाटर एंड मिनरल एब्जॉर्ब करना है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, लाइकन बहुत ज्यादा सेंसिटिव होते हैं और बहुत ज्यादा स्लो ग्रो करते हैं। आप देखेंगे लाइकन काफी धीरे-धीरे ग्रो करते हैं, किसी जगह पर जो अनडिस्टर्ब सा एरिया है वहां पर बहुत स्लो ग्रो करते हैं, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं बेटा, हम ये कह सकते हैं कि जो लाइकन है वो काफी स्लो ग्रो करने वाली चीज है, ठीक है। तो अगर मैं इसके और फीचर जानूं लाइकन के, है ना, लाइकन के और फीचर जानूं, तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट फीचर में ये आएगा बेटा कि जैसे मान लो किसी रॉक पर फर्स्ट टाइम लाइफ बनानी है, मतलब वहां पर अभी कोई लाइफ है नहीं, तो जो प्लांट सबसे पहले आते हैं उन्हें पाइनियर कहते हैं, प्लांट या स्पीशीज कोई भी लाइफ। तो लाइकन एक तरीके से किसी भी अनहैबिटेटेड, अनहैबिटेड मतलब जहां लाइफ नहीं थी वहां सबसे पहले आते हैं। तो लाइकन क्या है, it is pioneer, it is pioneer मतलब फर्स्ट आने वाले, पाइनियर इन प्लांट सक्सेशन, मतलब अगर मुझे कहीं पर फॉरेस्ट बनाना है, किसी ऐसा एरिया जहां नेचुरली फॉरेस्ट बनाना है, तो सबसे पहले लाइकन आएंगे। लाइकन क्या करते हैं, वहां पर थोड़ी सी सॉइल फॉर्मेशन में मदद करते हैं। फिर मेरे पास मॉस आते हैं, वहां पर मॉस जो आएंगे वो भी थोड़ा सा ऑर्गेनिक मैटर कंट्रीब्यूट करते हैं। तो लाइकन आके थोड़ी सी, क्योंकि लाइकन क्या है, स्लो ग्रो करता है, उसे उतना फर्क पड़ता नहीं, बाहर की बहुत कंडीशन बदलती है, तो स्लो ग्रो करता है, बस उसे पोल्यूशन नहीं मिलना चाहिए। तो इट इज पाइनियर। पाइनियर का मतलब होता है फर्स्ट कम होते हैं, फर्स्ट कम ऑन अनहैबिटेड। अनहैबिटेड का मतलब है हमारे पास जो पहले से हमारे पास बेसिकली क्या है, जिसमें कम ऑन लैंड जहां पर कोई लाइफ नहीं है, नो लाइफ वॉज प्रेजेंट, वहां पर आ रही है सबसे पहले लाइकेन आ रहे हैं। दूसरा, लाइकेन बेटा स्लो ग्रो करते हैं। कैसे ग्रो करते हैं? स्लो ग्रो करते हैं। तीसरा, ये पॉल्यूशन इंडिकेटर होते हैं। पॉल्यूशन इंडिकेटर का मतलब होता है अगर कहीं पर पॉल्यूशन है, लाइकेन वहां से गायब हो जाते हैं। क्लियर? जैसे कि जहां पर सल्फर डाइऑक्साइड का पॉल्यूशन है व्हीकल्स की वजह से, वहां लाइकन डिसअपियर हो जाते हैं। डिसअपियर हो जाते हैं मतलब उनकी ग्रोथ रुक जाती है, वो डेड हो जाते हैं वहां पर। देखो एक चीज समझो, सल्फर डाइऑक्साइड का पोल्यूशन असल में क्या था, लाइकेंस हमें हाँ, हिली एरिया में काफी मिलते हैं। जैसे जैसे वहां पर व्हीकल्स की मूवमेंट इंक्रीज हुई, वैसे वैसे लाइकेंस का नंबर जो था वो क्या होने लगा, डिक्रीज होने लगा। तो लाइकेन हमारे पास पॉल्यूशन इंडिकेटर है, नो डाउट, वो पॉल्यूशन होने पर वो गायब हो जाते हैं। और सल्फर डाइऑक्साइड का पॉल्यूशन, अब सल्फर डाइऑक्साइड कहाँ से आया? व्हीकल से। व्हीकल में सल्फर कहाँ से आया? उसके फ्यूल में। फ्यूल में सल्फर कहाँ से आता है? फ्यूल किससे बना है? लिविंग ऑर्गेनिज्म से। लिविंग ऑर्गेनिज्म में सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड्स होते हैं, वहां से सल्फर आएगा। क्लियर हो गई बात? This is what we can draw a link, है ना, लिंक इस तरीके से बना सकते हैं चीजों में, ठीक है। उसके अलावा कुछ एग्जाम्पल है, जैसे कि लिटमस आपने पढ़ा था, लिटमस ऑब्टेन होता है लाइकेन से, है ना, ये चीज पढ़ी हुई है आपने, काफी सारी मेडिसिन हैं, तो लिटमस आप याद रख सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ फीचर्स हैं जो आप कर सकते हो। पहले टाइप ऑफ लाइकेंस पढ़ाई जाती थी, क्रस्टोस, फोलियोस, फ्रूटिकोस, Topics इंपॉर्टेंट नहीं है, ये चीजें पूछेगा जो आपको आनी चाहिए, ठीक है, क्लियर। अब हम बात कर सकते हैं बेटा एक फंजाई की एसोसिएशन जिसे माइकोरिजा कहते हैं। माइकोरिजा क्या होता है? माइकोरिजा क्या होता है, मैं एक चीज आपको बताता हूं। जो सॉइल होती है वो मोस्टली हमारे पास ओलिगोट्रॉफिक सॉइल होती है। कैसी सॉइल होती है? ओलिगोट्रॉफिक। ओलिगोट्रॉफिक का मतलब न्यूट्रिशन कम, जिसमें कम न्यूट्रिशन है। तो मैक्सिमम प्लांट, मैं इवन कह सकता हूं 60 टू 70, 80% तक प्लांट, हायर प्लांट्स, ट्रीज, वो क्या करते हैं अपनी रूट के साथ, जैसे ये प्लांट की रूट है, आप देखिए ये उनकी रूट है, प्लांट की अपनी रूट है, इस रूट के साथ फंगल के हाइफे होते हैं, वो एक एसोसिएशन बना लेते हैं। देख रहे हैं, ये हमारे पास फंजाई के हाइफे हैं और ये रूट है, इनके साथ एक एसोसिएशन बन गई जिसे मैंने माइकोरिजा बोला। इसमें फंजाई उसका सरफेस एरिया बढ़ा देगी पानी और वाटर, सॉरी वाटर और मिनरल के एब्जॉर्प्शन का। उससे फंजाई को क्या फायदा होगा? फंजाई उससे न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब करेगी। एक्चुअल में बेसिडियोकार्प दिखा रखा है कि देखो भाई अच्छा न्यूट्रिशन, अ, एब्जॉर्ब करके ये मतलब इवन, अ, अच्छी ग्रोथ भी कर रहा है। तो माइकोरिजा क्या होता है? It is, it is fungal, fungal association किसके साथ?
Association with roots of higher plant, roots of higher plant बेटा, हायर प्लांट्स की रूट के साथ जो एसोसिएशन है उसे माइकोरिजा कह रहे हैं। अब आपको क्या डिटेल आनी चाहिए? सबसे पहले, सबसे पहले सवाल ये उठता है क्या माइकोरिजा सिर्फ जिम्नोस्पर्म बनाते हैं या एंजियोस्पर्म बनाते हैं? हम कहेंगे दोनों। तो हम लिख रहे हैं both gymnosperm and angiosperm form mycorrhiza. उसके एग्जाम्पल भी हैं आपके सिलेबस में, दोनों बनाते हैं। आपने एक एग्जाम्पल पढ़ा था जिम्नोस्पर्म में पाइनस, और एंजियोस्पर्म में मैं आपको बता रहा हूं ऑर्किड्स। ऑर्किड्स एक प्लांट होते हैं जो मोनोकोट हैं, ठीक है, क्लियर। उन वो भी क्या करते हैं, माइकोरिजा बनाते हैं, ठीक है। अब एक एनसीईआरटी ने क्लास ट्वेल्थ में एक डाटा दिया है, बोला है कि भाई फंजाई का कौन सा जीनस माइकोरिजा बनाता है, कहते हैं ग्लोमस। तो ग्लोमस एक जीनस है विच फॉर्म माइकोरिजा, ठीक। और माइकोरिजा का जो रोल है, सबसे पहले तो वो क्या करेगा, वाटर एंड मिनरल एब्जॉर्ब करेगा जो फंजाई कर रही है। दूसरा बेटा प्रोटेक्ट करेगा किसको, प्लांट को, प्रोटेक्ट प्लांट फ्रॉम इंफेक्शन, कुछ इंफेक्शन ना हो, ये काम फंजाई करता है कि प्लांट की रूट में कोई इंफेक्शन ना हो जाए, वो भी करता है। तीसरा बेटा मिनरल में मेनली फॉस्फेट एब्जॉर्ब कराता है, क्योंकि नाइट्रोजन तो उसके लिए नाइट्रोजन फिक्सेशन बैक्टीरिया है, मेनली फॉस्फोरस फॉस्फेट एब्जॉर्ब कराता है। ये चीज याद रहेगी, क्लियर। ये काम करना आपने याद रखना। ये सैलिनिटी से बचाता है, ड्रॉट और सैलिनिटी, ड्रॉट मतलब पानी की कमी और सैलिनिटी। उसके अलावा ये रोल है किसके, माइकोरिजा के प्लांट के लिए। कई बार क्या होता है, आप देखेंगे कि रूट के मैक्सिमम हाइफे ऐसे बाहर की तरफ है, है ना, इस तरीके से बाहर की तरफ, इसे हम कहते हैं एक्टोमाइकोरिजा। एक्टो मतलब बाहर, और कई बार हाइफे अंदर ज्यादा होते हैं, वहां से न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब कर रहे हैं, उसे एंडो कहते हैं। मतलब माइकोरिजा भी दो टाइप होती है, एक्टो एंडो, उसमें से इसमें एंडो होते हैं, ठीक है। ये डिटेल नहीं पढ़नी आपको, 2013 का एक क्वेश्चन था उसके लिए बता रहा हूं ये NEET में, ये इसमें एक्टोमाइकोरिजा होते हैं, ये याद रखना आपने बस, ठीक है। तो this is what mycorrhiza topic is, जो आपको आना चाहिए। ये कुछ बेसिक फीचर जो class twelfth microbes in human welfare से उठाए हैं। एक्टो एंडो किसमें प्रेजेंट है इतना याद रहेगा, जो क्वेश्चन को आपको इजीली सॉल्व करा देगा, ठीक है। This finish the chapter biological classification. और जल्दी हम बेटा एक क्वेश्चंस की सीरीज लाएंगे जिसमें हम लोग चैप्टर वाइज क्वेश्चन आपको सॉल्व करेंगे प्रॉपरली कि ये देखिए ये क्वेश्चन है, इनके ये आंसर बनने चाहिए, पीवाईक्यूज है, और इनके जैसे देखिए ऐसे क्वेश्चंस आप लेक्चर से कैसे बना सकते हैं।
ठीक है। तो उस तरीके से हम लिंक करके क्वेश्चंस करेंगे, क्योंकि एक सेपरेट सीरीज चाहिए बेटा, दो तीन क्वेश्चन मैं लेक्चर के साथ कराऊंगा उससे उतना बेनिफिट नहीं होगा। एक सेपरेट प्रॉपर सीरीज प्लान करेंगे जिसमें हम लोग क्वेश्चंस कराएंगे आपको, क्योंकि ये प्योर लेक्चर है आपको, ताकि आपको चीजें अंडरस्टैंडिंग बन जाए। उस अंडरस्टैंडिंग को चेक करने के लिए हम लोग क्वेश्चंस अलग से इसके साथ कराएंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं और स्टार्ट करेंगे मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट।
पढ़ाई करते रहें। All the very best.